सो हेलो लर्नर्स, कैसे हैं आप लोग? मैं आशा करता हूं आप लोग अच्छे होंगे और अपनी पढ़ाई अच्छे से कर रहे होंगे। तो आज के इस वीडियो में हम लोग यूपी पुलिस का प्रैक्टिस सेट लगाने वाले हैं। ये इस सीरीज़ में ग्यारहवीं वीडियो है। अगर आपने बाकी दस वीडियोस ना देखी हो तो मैंने playlist बना रखी है, ज़रूर जाके देखें, क्योंकि ये आपके एग्जामिनेशन के लिए काफ़ी हेल्पफुल हो सकती हैं। ठीक है, और इसमें से मैक्सिमम क्वेश्चन आ सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। और ये सेशन ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर ज़रूर करिएगा और लाइक करिएगा और कमेंट ज़रूर करिएगा कि वीडियो कैसी बनी है, और जो क्वेश्चंस मैं देता हूँ उसको कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताया करिए कि इसका आंसर ये होगा। ठीक है, आगे चलते हैं। सुपरसोनिक स्पीड मापने का यूनिट क्या है? A Mach, B knot, C Richter या फिर डी हर्ट्ज। तो फोर ट्वेंटी फोर है, उसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ए मैक। मैक का फार्मूला क्या होता है? ये फार्मूले कभी-कभी आपके क्वेश्चन में पूछ लेते हैं। तो मैक का फार्मूला होता है वस्तु की गति, वस्तु की गति डिवाइडेड बाय माध्यम में ध्वनि की गति। तो आप ये याद रखिएगा, सुपरसोनिक स्पीड मापने का यूनिट क्या है? मैक। ठीक है, आगे चलते हैं। खाद्यान्नों के संरक्षण हेतु निम्न में से किसका प्रयोग किया जाता है? A vinegar, B sodium chloride, C potassium permanganate या फिर डी सोडियम बेंजोनेट। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका डी सोडियम बेंजोनेट। ठीक है, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स, किस किसी स्थान की आर्द्रता जानने के लिए निम्न में से किसका उपयोग किया जाता है? A hydro hygrometer, B pyrometer, C periscope या फिर डी हाइड्रोमीटर। ठीक है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ए हाइग्रोमीटर। ठीक है, आगे चलते हैं। वह कौन सी पर्यावरणीय परत है जो विकिरण को वापस पृथ्वी में प्रत्यावर्तित करती है? A stratosphere, B ionosphere, C exosphere या फिर डी ट्रोपोस्फीयर। तो ट्वेंटी सेवन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ए आपका स्ट्रेटोस्फीयर। ठीक है, आगे चलते हैं। निम्न राज्यों में से कौन सा राज्य उदय योजना के लिए समझौता ज्ञापन एमओयू पर हस्ताक्षर करने वाला देश का पहला राज्य बन गया है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका सी ऑप्शन झारखंड। ठीक है, अब उदय का फुल फॉर्म क्या है? ये उदय का फुल फॉर्म भी कभी-कभी पूछ लेता है। तो इसका फुल फॉर्म है आपका उज्ज्वल डिस्कॉम एश्योरेंस योजना। ठीक है, उज्ज्वल उज्ज्वल डिस्कॉम एश्योरेंस योजना। ठीक है, तो आप याद रखिएगा इसको। आगे चलते हैं। महात्मा गांधी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष किस वर्ष बने? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका बी ऑप्शन 1924। क्रीमी लेयर संबंधित है बायोस्फीयर, सामाजिक एवं आर्थिक हालत से, कुक्कुट पालन से या फिर दुग्ध उत्पादों से। तो थर्टी का हो जाएगा आपका बी ऑप्शन सामाजिक एवं आर्थिक हालात से। ठीक है, थर्टी वन आपका करंट बेस्ड है, इसको नहीं पढ़ना है। थर्टी टू भी नहीं, थर्टी थ्री पे आ जाते हैं। लाल बहादुर शास्त्री स्टेडियम स्थित है ए नई दिल्ली में, बी हैदराबाद में, सी इलाहाबाद में या फिर डी कानपुर में। तो थर्टी थ्री का करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका बी ऑप्शन हैदराबाद में। क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर भी आपके काम लायक नहीं है। आगे चलते हैं थर्टी फाइव की तरफ। थर्टी फाइव, रक्त लाल दिखाई देने का कारण क्या होता है? प्लाज्मा, कतियत स्रोत स्त्रों का होना या फिर लो, लोहिताणु या फिर हीमोग्लोबिन। तो थर्टी फाइव का हो जाएगा आपका डी ऑप्शन हीमोग्लोबिन। अब हीमोग्लोबिन के कई सारे काम होते हैं। हीमोग्लोबिन जो होता है आपका, जो बॉडी में जो ऑक्सीजन जाता है वो हीमोग्लोबिन की थ्रू ही जो आपके सेल्स में जो हर जगह पहुंचता है वो हीमोग्लोबिन के थ्रू ही पहुंचता है। और जो भी वेस्टेज होता है वो भी आपका हीमोग्लोबिन की वजह से बाहर निकल पाता है। ठीक है, आगे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन भी नहीं काम लायक है, थर्टी थर्टी सिक्स भी नहीं, थर्टी सेवन भी नहीं, थर्टी एट पे आते हैं। गोल्डन पेन ऑफ फ्रीडम पुरस्कार किससे संबंधित है? पत्रकारिता, सिनेकला, खेल संपादकीय या फिर साहित्य संबंधित लेखन। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ये पत्रकारिता। अब आ जाते हैं हम समान हिंदी की तरफ। समान हिंदी समास बताइए भरपेट में, भरपेट का समास क्या है? अव्ययीभाव समास, द्वंद्व समास, पुरुष तत्पुरुष समास या फिर बहुव्रीहि समास। तो थर्टी नाइन का हो जाएगा करेक्ट आंसर अव्ययीभाव समास। फोर्टी पे आ जाते हैं। फोर्टी क्या कह रहा है? एक दिन बैठे बैठे यह बात अपने ध्यान में चढ़ी कि कोई कहानी ऐसी कहिए कि जिसमें हिंदवी छुट और किसी बोली का पुट ना मिले। पंक्ति किस लेखक की है? मलिक मोहम्मद जायसी, मुंशी इंसा अल्लाह खां, राजा शिव प्रसाद सितारे हिंद या फिर मुंशी सदा सुखलाल। तो फोर्टी का करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका बी ऑप्शन मुंशी इंसा अल्लाह खां। ठीक है, फोर्टी वन पे आ जाते हैं। निम्न में से किस क्रिया निम्न में से क्रिया विशेषण अव्यय चुनिए। कुत्ता भौंक रहा है, राम खाना खा रहा है, अधिक मत बोलो या फिर राधा रात भर जागती रही। तो फोर्टी वन का हो जाएगा आपका डी ऑप्शन राधा रात भर जागती रही।
फोर्टी टू, निम्न में से कौन जीवनी है? ए अतीत के चलचित्र, बी चंतामणि चिंतामणि, सी आवारा मसीहा या फिर डी नीड़ का निर्माण फिर। तो फोर्टी टू का करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका सी ऑप्शन, आवारा मसीहा। अब आ जाते हैं हम लोग एक अपठित गद्यांश की तरफ। इसमें क्या है? इस संसार में धन की धन ही सब कुछ नहीं है। धन की पूजा तो बहुत कम जगहों में होती देखी गई है। संसार का इतिहास उठाकर देखिए और उदाहरण ढूंढ ढूंढ कर सामने रखिए तो आपको विदित हो जाएगा कि जिनकी हम उपासना करते हैं, जिसके लिए हम आंखें बिछाने तक को तैयार रहते हैं, जिसकी स्मृति तारो ताज़ा रखने के लिए हम अनेक तरह के स्मारक चिन्ह बनाकर खड़े रह करते हैं, उन्होंने रुपया कमाने में अपना समय नहीं बिताया था, बल्कि उनमें उन्हीं ने कुछ ऐसे काम किए थे जिनकी महत्ता हम रुपए से अधिक मूल्यवान समझते हैं। जिन लोगों के जीवन का उद्देश्य केवल रुपया बटोरना है, उनकी प्रतिष्ठा कम हुई है। अधिकांश अधिकांश अव्यवस्थाओं में उन्हें किसी ने पूछा तक नहीं है। उन्होंने जन्म लिया, रुपया कमाया और परलोक की यात्रा की। किसी ने जाना तक नहीं कि वे कौन थे, कहाँ गए। मानव समाज स्वार्थी अवश्य है, पर वह स्वार्थ की उपासना करना नहीं जानता। अंत में वे ही पूजे जाते हैं जिन्होंने अपने जीवन को अर्पित करते समय सच्चे मनुष्यत्व का परिचय दिया है। गद्यांश का उचित शीर्षक होगा ए धन की लोलुपता, बी धन की महत्ता, सी धन और मनुष्यता, या फिर डी मनुष्यता का महत्व। तो 43 का आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा धन और मनुष्यता, क्योंकि इसमें धन और मनुष्यता को कंपैरिजन किया गया है कि कैसे जो एक धनवान व्यक्ति होता है उसको लोग नहीं पूछते, पर जो एक मनुष्यता वाला इंसान होता है जिसके अंदर मानवता होती है उसको दुनिया याद करती है। तो एक तरीके से धन और मनुष्यता का कंपैरिजन है, तो सी ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। उपर्युक्त गद्यांश के अनुसार संसार में किस तरह के मनुष्य की पूजा होती है? जो धनार्जन एवं त्याग त्याग दोनों करता है, जो पैसों को कल्याणकारी कार्यों में लगता लगाता है, जो मानवता की सेवा में लगा रहता है, जो सच्चे मनुष्यत्व के लिए कार्य करता है। तो इसका हो जाएगा आपका डी ऑप्शन, जो सच्चे मनुष्यत्व के लिए कार्य करता है। फोर्टी फाइव पे आ जाते हैं।
धन की पूजा से क्या अभिप्राय है? ए, धन से ज़्यादा मानवता प्रबल है, धन कमाने वाला अधिक नाम नहीं कर पाता है, धन की पूजा व्यक्ति को स्वार्थी बनाती है, धन कमाने की अपेक्षा समाज मनुष्य होना सबसे अच्छा है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका बी ऑप्शन, धन कमाने वाला अधिक नाम नहीं कर पाता है। तो यहीं पे सेशन अपना समाप्त करते हैं। अगर आपको सेशन अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक करना ना भूलें। और ये वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें, क्योंकि इससे हम लोग का थोड़ा रीच बढ़ता है, अच्छा रहता है, ठीक है। और चलिए, थैंक यू.